नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक नए video में। तो आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं Flipkart Axis bank credit card late payment fees के बारे में। दोस्तों, अगर आप लोग flipkart axis bank credit card के कार्ड होल्डर हैं तो आप इस video को ध्यान से ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इस video में हम आपको सारी जानकारी देने वाले हैं कि अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट due date से पहले, यानी कि जो आपके क्रेडिट कार्ड की बिल पेमेंट करने की लास्ट डेट होती है उसके पहले आप नहीं करते हैं तो आपसे कितने चार्ज वसूले जाएंगे। और हमने सिर्फ आपको प्रूव करने के लिए अपने इस क्रेडिट कार्ड का दो महीने से पेमेंट रोक के रखा हुआ है और हम आपको वहां पर दिखाने वाले हैं कि बैंक किस हिसाब से हमको चार्ज कर रही है और आपसे किस प्रकार से पैसे वसूले जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो आपको ध्यान में यह रखना है कि अगर आपके क्रेडिट कार्ड का बिल जनरेट हो गया, जिस भी तारीख को हो, दस तारीख, पंद्रह तारीख, बीस तारीख, पच्चीस तारीख, जिस भी डेट को आपके क्रेडिट कार्ड का बिल जनरेट होता है उससे बीस दिन बाद तक का समय मिलता है उस बिल को भरने के लिए। यानी कि बीस दिन बाद तक अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल भर देते हैं तो आपको किसी भी प्रकार के चार्जेस नहीं देने होते हैं और यहाँ पर आपका किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं होता है। लेकिन अगर बीस दिन तक आप अपने क्रेडिट कार्ड का बिल पेमेंट नहीं कर पाए, किसी कारणवश आपके पास पैसे नहीं है या फिर आप पेमेंट करना भूल चुके हैं या फिर कोई भी रीज़न हो, तो उस केस में आपसे यहाँ पर हम स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे कितने अमाउंट पर कितने परसेंट चार्ज आपको लगेंगे या फिर कितना late payment fee देना होगा। तो इसमें जो सबसे पहला अमाउंट है वह यह है तीन सौ रुपये। अगर आपने तीन सौ रुपये तक का अमाउंट यूज़ किया हुआ है अपने क्रेडिट कार्ड से, वहाँ पर आपसे एक्सिस बैंक किसी भी प्रकार का कोई भी चार्जेस नहीं लेगी। लेकिन अगर आपने अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ किया है तीन सौ एक रुपये से लेके पाँच सौ रुपये तक, तो उस केस में यहाँ पर late payment fee आपसे लिया जाएगा सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी, यानी कि कितना हो गया एक सौ अठारह रुपये। इसी केस में हम अब आगे बात करेंगे पाँच सौ एक रुपये से लेके एक हज़ार रुपये तक, यानी कि अगर आपने अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ किया है पाँच सौ एक रुपये से लेके एक हज़ार रुपये तक, तो उस केस में बैंक आपसे चार्ज करेगी पाँच सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। और इसी में आगे हम चलते हैं एक हज़ार एक रुपये से लेके दस हज़ार रुपये तक, तो उस केस में भी आपसे पाँच सौ रुपये ही लिए जाएंगे प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। और अगर आपका अमाउंट है दस हज़ार एक रुपये से लेके पच्चीस हज़ार रुपये तक, तो उस केस में आपसे वसूले जाएंगे साढ़े सात सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। और इसी क्रम में आगे है, अगर आपका अमाउंट है पच्चीस हज़ार एक रुपये से लेके पचास हज़ार रुपये तक, तो उस केस में आपसे वसूले जाएंगे एक हज़ार रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। और अगर आपका अमाउंट पचास हज़ार रुपये से ज़्यादा है, पचास हज़ार रुपये से मोर देन है, तो उस केस में भी आपसे वसूले जाएंगे एक हज़ार रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। यानी कि जो इसका लास्ट चार्जेस है वह है एक हज़ार रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। और कुछ लोगों का कन्फ्यूजन यह है कि सर हम क्रेडिट कार्ड यूज़ कर रहे हैं और हमने दस हज़ार रुपये का अमाउंट यूज़ किया हुआ है और दस हज़ार रुपये का अमाउंट यूज़ करने के बाद हमको चार्ज लगना चाहिए पाँच सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी। तो उस केस में पाँच सौ नब्बे रुपये हो गए प्लस दस हज़ार रुपये जो आपका टोटल ड्यू अमाउंट है, उतना ही हमारा होना चाहिए। लेकिन हमारा जो बैलेंस है वह ज़्यादा बढ़ के आ रहा है, तो वह क्यों आ रहा है? तो इसमें आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर आपके क्रेडिट कार्ड की due date यानी कि लास्ट डेट है दस तारीख, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, अगर आपके क्रेडिट कार्ड का बिल भरने की जो तारीख है वह है लास्ट डेट दस तारीख, तो दस तारीख के बाद, दस तारीख के बाद से आपका जो दस हज़ार रुपये है प्लस पाँच सौ नब्बे रुपये, उस पर थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट के हिसाब से चार्जेज जोड़ने लगेंगे पर मंथ। और अगर हम इसकी ईयरली बात करें तो यह ईयर में यानी कि एक साल में यह जो अमाउंट है यह बढ़ जाएगा पूरा बावन परसेंट। बावन परसेंट का मतलब समझ रहे हैं कि दस हज़ार रुपये प्लस बावन परसेंट, बहुत ज़्यादा अमाउंट हो जाएगा। तो इस हिसाब से चार्जेज जोड़े जाते हैं बैंक की तरफ से क्रेडिट कार्ड यूज़ करके पेमेंट न भरने पर। सो गाइज, एग्जांपल के लिए हम आ चुके हैं अपने मोबाइल स्क्रीन पे। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे टोटल आउटस्टैंडिंग अमाउंट है चौदह हज़ार तीन सौ बयालीस रुपये तिरपन पैसे। और अगर हम आपको अपना करंट स्टेटमेंट दिखाएं तो हम यहाँ पर क्लिक करके आप लोगों को दिखा देते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे ऑल ट्रांजैक्शन छः हैं और इसमें जो सबसे नीचे वाला ट्रांजैक्शन है उसको हमने किया था ग्यारह अक्टूबर को तेरह हज़ार दो सौ दस रुपये तीस पैसे का। जो हमने यहाँ पर अपना ट्रांजैक्शन किया था तेरह हज़ार दो सौ दस रुपये का, उस पैसे को हमने होल्ड कर दिया था, यानी कि हमने उसको पेड नहीं किया। जब हमने इसको पेड नहीं किया तो यहाँ पर हमको लग गया late payment fee पाँच सौ रुपये प्लस जी एस टी नब्बे रुपये। और उसके बाद यहाँ पर हमको कुछ कैशबैक वगैरह मिले जो कि हमने परचेज किए थे सामान वगैरह। और इसके बाद यहाँ पर फिर से आपको दिख जाएगा दस नवंबर को नब्बे रुपये का जीएसटी और प्लस डेविड इंटरेस्ट पाँच सौ एक रुपये चालीस पैसे। तो इस प्रकार से आपसे चार्जेज वसूले जाते हैं। Late payment fee अलग, डेविड इंटरेस्ट अलग, जीएसटी अलग। अगर आपने अपने क्रेडिट कार्ड से स्पेंड किया हुआ है पचास हज़ार रुपये, आपने अपने क्रेडिट कार्ड से पचास हज़ार रुपये निकाला हुआ है, अगर आप उस पचास हज़ार रुपये को नहीं भरेंगे तो ये मान के चलिए कि लगभग एक साल के अंदर वह पचास हज़ार रुपये जो आपका है वह पचहत्तर से अस्सी हज़ार रुपये बहुत ही आसानी के साथ हो जाएगा। यानी कि बावन से तिरपन परसेंट ईयरली के हिसाब से आपसे वसूले जाते हैं चार्जेस। तो फिर से हम यहाँ से आपको लेके चलेंगे वीडियो की तरफ। तो I hope कि मैं आपको बहुत ही अच्छे प्रकार से समझा पाया। अगर आपका कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है, या फिर आप हमसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड किसी भी टॉपिक पर, तो यहाँ पर है हमारी इंस्टाग्राम आईडी, आप यहाँ पर हमको जाके फॉलो कर लीजिए। यहाँ पर आप हमको डायरेक्टली डीएम भी कर सकते हैं। जितनी जल्दी हो सकेगा हम आपके क्वेश्चन का आंसर जरूर देंगे और हम आपसे मिलते रहेंगे इसी प्रकार की नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, बने रहिए IT Masti YouTube channel के साथ। और हाँ, अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से जरूर प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक आपको बहुत मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। तो टेक केयर, बाय बाय।